नमस्कार दोस्तों स्वागता आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में हिमाचर प्रदेश की आज अब तक की करोना वाइरस अपडेट लेकर में आपके सामने उपस्तेतूं तो हिमाचर प्रदेश में अब तक 33 नए मामले सामने आ चुके हैं तो किस जिले से कितने मामले सामने आए हैं तो सिर्फ चमबा से ही 16 करोना पोजिटिव के नए मामले सामने आए हैं हिमाचर प्रदेश में बुद्वार को 33 करोना पोजिटिव मामले सामने आए हैं चम्बा में 17, उन्ना में 8, हमीरपूर और कांगडा में 4-4 नए मामले सामनी आए हैं, चम्बा के दडोग मुहला से 17-16 क्रोना पोजिटिव केस आए हैं, एक ब्यक्ति द्रडा का रहने वाला है, कांगडा जिले में बुद्वार को 4 नए मामले सामनी आए हैं, मुंबई से ल 33 वर्षय व्यक्ति क्रोना संक्रमित पाया गया है, हमीरपूर जिले में बुद्वार को पिता पुत्र समीत क्रोना संक्रमन के 4 नए मामले सामनी आए हैं, मुखे चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर अर्चना सोनी ने बताया कि तेसील हमीरपूर के गाम जिंबी के 41 वर्षय और उसके 12 वर्षय बेटे की रिपोर्ट पोजटिव आई है, दोनो 25 जुलाई को जलंदर से आये थे तथा ग्रिय संग्रोध में रखे गए थे, गाम लंबलू का 28 वर्षय युबक भी क्रोना संक्रमित पाया गया है, बे सियाचीन से चंडीगड होते हुए 23 जुलाई को गर आया था, तथा ग्रिय संग्रोध में रहरार था, बड़सर के गाम अपर हडेटा का 29 वर्षय ब्यक्ति भी पोजटिव निकला है, बे 29 जुलाई को मुंबई से लोटा था, और उसे संस्था गत संग्रोध में रखा गया था, मुखेच के साधिकारी ने बताया कि चारो संक्रमितों को कोविड केर सेंटर में शिप्ट किया जा रहा है, तो जे थी इमाचर ग्रेज की आज की क्रोना वाइरस अपडेट, तो आज 33 नए मामले क्रोना संक्रमन के आए अभी तक, तो इसी तरह आगे भी अपडेट आती रहेंगी, तो चैनल को सब्सक्राइब और ब